Tally chapter 146। आज का TDL सेशन हमारा Paid Bills के ऊपर है। स्पेशली Paid Bills है क्योंकि हमारे बहुत सारे साथियों को प्रॉब्लम होती है ये जानने में कि हमारे कितने बिल क्लियर्ड हो चुके हैं, हमने पेमेंट कर दी है या रिसीव कर लिया है। आमतौर पर टैली जो आपको दिखाता है वो दिखाता है आउटस्टैंडिंग, रिसीवेबल और पेएबल, लेकिन हम TDL के माध्यम से आज शो करेंगे आपके Paid Bills. तो उनको दोनों को साथ-साथ रखा जाएगा एक ही स्क्रीन पर, जिससे आपको चीज़ें समझने में, रिपोर्ट समझने में आसानी होगी। तो, अ, हम अपना राइट साइड में रखेंगे आउटस्टैंडिंग्स को और लेफ्ट साइड में रखेंगे अपने Paid Bills को, वो रिसीवेबल हो चाहे वो पेएबल हो, दोनों को रख देंगे। तो उसके लिए आप, अ, छोटा सा काम करेंगे, कुछ एंट्रीज आपको करनी पड़ेगी। ये तो हम सभी जानते हैं कि display statements of account outstanding receivable में हम जा करके बिल्स देख सकते हैं कि कितना आउटस्टैंडिंग है, जो भी आपने डिटेल वहाँ मेंशन कर दी होगी। लेकिन आपने F12 का इस्तेमाल करके कुछ और फंक्शन, फंक्शन सेट कर दिए तो भी आपको ना ऑल बिल्स दिखाई देंगे सारे के सारे, ठीक है, जिसमें आपको पेंडिंग और पेड दोनों दिखाई दे जाते हैं कुछ जगह पर। लेकिन यहाँ पर अब सीधे चलते हैं मेरे डैशबोर्ड पर, ऊपर Rajiv Mishra डैशबोर्ड है, आप अपने गेटवे ऑफ टैली के डैशबोर्ड पर आना और सबसे नीचे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। कैसे दिखाई देगा, जो कोड मैं आपको दूंगा अभी बताते हैं उसके बारे में। तो मैंने रिपोर्ट चेक करी तो रिपोर्ट में राइट साइड में पेंडिंग बिल्स है, लेफ्ट साइड में Paid Bills के लिए कॉलम है, क्योंकि यहाँ पर कोई एंट्री नहीं है। जब आप एंट्री पास कर देंगे तो आपको ये रिपोर्ट दिखाई देने लगेगी। फॉर एग्जाम्पल हम किसी भी कस्टमर का नाम चूज कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने आदित्य राज के नाम से ले लिया, आदित्य राज को हम लोग लेते हैं और यहाँ पर मैंने वाउचर में F6 receipt voucher में एंट्री कर देता हूँ। अब मैंने यहाँ आदित्य राज का बिल अमाउंट लेना है, तो मैंने टेस्टिंग के लिए वन रुपी डाला और मेरे पास सारे आउटस्टैंडिंग बिल्स जो है वो आ गए। उनमें से एक बिल जो है 180 रुपीज़ का है, वो हम ले लेते हैं थर्ड लास्ट बिल में और इसे एक्सेप्ट करा देते हैं कैश में या चेक से, कंट्रोल ए एक्सेप्टेड। अब आप चलते हैं हम अपने रिपोर्ट पर, जी प्रेस करेंगे, सो जी से आपको रिपोर्ट नीचे दिख जाएगी, लेफ्ट साइड में आ गया। इसका एक और तरीका ये था कि जब आपने बिल सारे एक ही बार में क्लियर कर लिए, सो आप इसमें ऑल पेंडिंग बिल्स को क्लियर कर लीजिए, display, statements of account, outstanding, receivable, और अब पार्टी का नाम जो है आपका वो आपको लेना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लेजर का नाम ले लिया, फॉर एग्जांपल मैंने आदित्य के सारे बिल ले लिए और स्पेस बार से सिलेक्ट करके alt B, multi bill payment आप जानते होंगे टैली में, और यहाँ पर इसको क्लियर करा दिया, कंट्रोल ए, डन। यहाँ रिपोर्ट क्लियर हुई और जो जो बिल आपके क्लियर होते जा रहे हैं वो सारे बिल्स आपको यहाँ पर दिखाई देने लग जाएंगे, ठीक है। कोई भी पार्टी होगी उसकी एंट्री आप चेक कर सकते हैं। तो लेफ्ट और राइट में रखेंगे। अब हमारे कुछ साथियों को प्रॉब्लम आएगी क्योंकि ये तो टेस्टिंग के लिए डेटाबेस है। टेस्टिंग एंट्री में मैंने पाँच सात एंट्री कर दी, उसकी डुप्लीकेट एंट्री बना दी। आपके पास तो एक रियल कंपनी है जिसमें already large amount of data है। In that situation you may have problem with filtration. So you may ask that how can we filter the data and all these things. So in that situation we'll do one thing, we will create one button here and the button will solve your query. तो जैसे व्यूअर्स की डिमांड होगी उसके अकॉर्डिंग हम लोग ऐड करते हैं। तो जो हम डिस्कस कर रहे थे कि अभी आपको एक फिल्टर करने की आवश्यकता पड़ेगी, कुछ व्यूअर्स को दिक्कत हो रही है, तो वो बटन आप क्रिएट कर सकते हो। तो उसको क्रिएट करने के बाद में एक दो लाइनों का कोड डाल के बटन क्रिएट कर दो। अभी मैं इसमें एक readymade code का इस्तेमाल करूंगा जिसकी मदद से बटन ऐड हो जाएंगे, ठीक है। क्योंकि मुझे कुछ और वीडियोस में आपको वो फिल्टर करने की कोडिंग सिखानी है जिससे आप कोई भी रिपोर्ट पे पर्टिकुलर डेटा पर फिल्टर कर पाएँ। तो मैं इसी का इस्तेमाल कर ले चलते हैं जहां आपको ऐड करना चाहिए, आपको फॉर्म में ऐड करना चाहिए, ठीक है। आपने मेरे लेसन देखे होंगे जहां पर हम कोडिंग सेट करते हैं, तो मैंने वहां डीएसपी टेम्पलेट का इस्तेमाल किया है। एफएफबी यानी कि फॉर्म, फॉर्म्स इन ब्रैकेट में चलते हैं और फॉर्म्स इन ब्रैकेट मैंने यहाँ ऊपर मेंशन किया हुआ है। तो अपनी कोडिंग में आप फॉर्म्स पे चलना एंड ठीक है, पार्ट, देन मैंने यहाँ फील्ड, एक सेकंड और लाइन, बहुत सारा कोड है इसकी वजह से यहाँ। अच्छा एफ एफ बी ठीक है, यहाँ चलेगा। Form in brackets, F F B का मतलब हम शॉर्ट में कोडिंग पढ़ाते समय यूज़ करते हैं, फॉर्म्स इन ब्रैकेट। तो यहाँ पर यूज़ और आपने कर लेना है डीएसपी टेम्पलेट, सेव करते हैं, ठीक है, और रिफ्रेश करते हैं टैली पर। मैंने तो TDL का कोड बना रखा होता है रिफ्रेश का, यहाँ राइट साइड में F5 से आप ऑल्ट कंट्रोल टी कर लेना या मेरी वीडियो रिफ्रेश TDL की देख लेना। F5 और हम गए यहाँ। अब ढेर सारे बटन आपके राइट साइड में आने लग गए, ठीक है। उनमें से एक है रेंज, ऑल्ट एफ ट्वेल्व करते हैं और ऑल्ट एफ ट्वेल्व में जो भी हमारा बिल से रिलेटेड ऑप्शंस चाहिए हमें वो ले लिया हमने। लेज़र लिया, लेज़र में हमने लेज़र नेम करना है, ठीक है। सो लेज़र नेम को सिलेक्ट करना आप, मैं ज़रा सिर्फ नेम टाइप कर देते हैं, N A M E name, ठीक है, और equals to, yes equals to, और मैंने यहाँ लिखा सपोज मिश्रा ट्रेडर्स। अब यहाँ पूरा नाम लेना पड़ेगा, तो बड़ा लेंदी है ये रेंज में, ठीक है। जो मैं बटन की कोडिंग आपको आगे सिखाऊंगा उसमें टू द पॉइंट होगा, लिस्ट आती रहेगी, आप वहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए फिलहाल इससे काम चलाते हैं, अदरवाइज ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगी। यहाँ पर मिश्रा के जो भी बिल हैं वो आपको दिखाई देगा मिश्रा ट्रेडर्स के। एक बार और ऑल्ट एफ ट्वेल्व हम लोग करते हैं, ठीक है, and alt F twelve ledger name equals to, okay equals to ले लो, और नहीं तो आप उसको कर लो चेंज करके, आप यहाँ पर कर दो उसको कंटेनिंग, तो भी काम आपका चल जाएगा। मैंने यहाँ पर A D I T Y A, मुझे लगा कि ये ठीक है तो मैं उसी को सेट कर लूँगा, इस तरीके से दिखा देगा। अगर आपको पूरा नाम नहीं पता है नहीं तो एरर देता रहेगा। तो इन बटनों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं ईजिली और अपना कोड तैयार करके यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, तो जो आ, मैं आपको कोड देने वाला हूँ उस कोड में मैंने ये डीएसपी टेम्पलेट जो है वो नहीं दिया हुआ है, ठीक है, एक नंबर वन, उसको आपको वीडियो से ही पता चल जाएगा। दूसरा कि हमारे चैनल पर आपको ढेरों वीडियो मिल जाती है TDL से रिलेटेड, readymade code बने हुए हैं, आप उनको पढ़िएगा, मतलब वीडियो को देखिएगा, कोड को यूज़ कर सकते हैं और उसके बाद में अपना टैली का काम आप आसान बना सकते हैं। आपने वीडियो को लाइक और कमेंट तो ज़रूर किया होगा, साथ साथ जो भी रिक्वेस्ट आप डालते हैं वो हम नोट करते हैं और उसके ऊपर वीडियो बनाना शुरू करते हैं। थोड़ा दो दिन तीन दिन का टाइम लग जाता है, तो नाराज़ मत होइएगा, आप अपनी क्वेरी डालते रहिए। जल्द ही, बिल्कुल कोशिश है कि जल्दी हो, और जिस दिन छुट्टी होती है मेरी, ऑफिस नहीं जाता हूँ, तो उस दिन तो मैं दो तीन वीडियो का कंटेंट डाल देता हूँ। हाँ, वीडियो के कंटेंट से मुझे याद आया कि हम लोग यहाँ पर सीरीज़ नंबर देते हैं वन टू थ्री फोर करके, तो एक दिन में हम दो दो तीन तीन वीडियो भी अपलोड कर देते हैं। तो जो लास्ट नंबर की वीडियो आपने देखी है और जो लेटेस्ट अपलोड है उसके बीच में अगर कोई वीडियो है तो देख लीजिए। रोज़ तो कमिटेड है कि आपको एक वीडियो मिल जाएगी, लगभग चार बजे के टाइम पे हम अपलोड करते हैं, और कई बार दो दो तीन तीन वीडियो भी अपलोड हो जाती है। ब्लॉग के बारे में बात करते हैं, कोड के बारे में, कि हमारे वीडियो के, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे आखिरी, सबसे आखिरी में, लास्ट में आपको हमारा ब्लॉग लिंक मिलता है, वहां पर आपको कोड मिलता है, लेकिन कोड पूरा नहीं मिलता है। कुछ चीज़ें जो हम लोग वहां से हटा देते हैं वो इसी वीडियो में आपको मिलती है। अगर आप नए हैं इसलिए बताना ज़रूरी था आपके लिए, ठीक है। और इसके बाद की वीडियो तो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। मैंने क्विक सर्च के लिए कुछ ऑप्शंस बना रखे हैं जो आपकी मदद करेगा और आप अपनी क्वेरी भी डाल सकते हैं। चलिए, तो जो कोड आपको ब्लॉग में नहीं मिलेगा उसके लिए मैं लूँगा एक छोटा सा कमर्शियल एड ब्रेक। जी हाँ, तो अब जो कोड आपको नहीं मिलेगा वो आपने यहाँ से ये जो ऑप्शन है ये आपको नहीं मिलेंगे, तो ये आपको टाइप करना है। अच्छा, ये जो है चाइल्ड ऑफ, ये सिंगल लाइन है, आप एंटर मत प्रेस कर देना। यहाँ फॉन्ट साइज बड़ा है इसलिए दो लाइनों में आ रहा है, इसको आप सही से इस्तेमाल करना। ये आपको कोड नहीं मिलेगा ब्लॉग लिंक में, यहाँ टाइप कीजिएगा और ऊपर का सारा कोड तो मैंने आपको दे ही रखा है, वहाँ से उठा लीजिएगा, वहाँ से यूज़ कर लेना आप, ठीक है। और कोई चीज़ आपको ऐड करवानी हो तो आप मुझसे ऐड करा लेना, नहीं तो अगर आप कोडिंग सीख रहे हैं हमारी वीडियो के माध्यम से तो आप खुद भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो हम आपकी मदद कर देंगे। सो <clears throat> Tally Chapter 146 हमारा यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। अब हम बढ़ते हैं Tally Chapter 147 की ओर।